आप सभी को नमस्ते आप सभी को आज के सुब दिन स्री भगवान परुष्राम जेनती की धेरु शारो बधाईयां आज हम भगवान परुष्राम के वाड़े में कुछ जानकारियां आप लोगों को देना चाहते हैं भगवान परुष्राम महर्शी भिगू के पुत्र महर्शी जमदागनी और उनकी पत्नी रेनुका का पुत्र था भगवान परुष्राम और ये मद्पर्देश के इंदोर जिला है उसमे के गाम है वहाँ पे जो ग्राम है एक मानपूर वहाँ पे जन्मे थे और ये जन्म से ही माता पिता भक्त थे और इनके जो गुरू हुए विश्वामित्र रिचिक कश्यप बगवान संकर ये सारे गुरूं से मिलके इन्होंने अगाद सक्ति, अगाद बल, अगाद विद्या, सास्त्र वेद, विदांग, सास्त्र चोतिस, सभी सास्त्र विद्या, सभी निती विद्या, सभी के ये गुड ग्याता थे तो एक घटना इन से जुरी हुई है कि ये छत्रिये भी हैं कैसे छत्रिये हो गए तो क्या हुआ कि इनके जो पिता थे इनके पास एक गाय थी उनका नाम था कपिला कामधेनू और इनके पिता जो थे एक राजा हुए महीश मंत करके उन्होंने ही नर्बदान नर्दी के किनारे महीश मती नाम का बहुत बड़ा नगर अस्थापित किया था जिसके उपर महीश मती के उपर में अपने बहुबली मूभी भी देखे हैं तो महीश मंत जो था वो नगर बनाये था महीश मती महईशमती उनके जो पुतर थे चार पुतर थे उन चार पुतरों में जो था कृतिका उसका साथ जो है जमदागनी का अच्छा रिलेसन था और उनके इसी भिर्गुवन्स के ही राजा जो पंडित होते थे उनके राजप्रोहित हुआ करते थे लेकिन जो इनके एक उत्र पूत्र थे महिस्मंत के उनका नाम था अरजुन जिसको सहस्तर अरजुन भी कहते हैं उनका क्या हुआ कि जमदागनी के जो उनके आस्रह में एक गाई था उसमें नजर आ गया और वो बलपूर्बा कुस गाई को अपने महल ले आया तो अपने पिता को इज़त बचाने के लिए अपने पिता की मर्यादा को ध्यान रखते हुए परुसराम ने उनके साथ युद किया उनके सहस्तर बाहु थे तो सभी काटके सारे बाहुं को काटके उनको मार दिया और मार दिया और अपने गई वापस ले ली और इसके प्रतिसोध में क्या हुआ कि इनके जो पुत्र थे सहस्तर अरजुनाइक उनके पुत्र इनके पिता को जब इनके अबसेंस में मार दिया और इनको जब पिता मर गए और इनके जो पिता जमदागनी थे वो मर गए और इनके मा जो थेरेनु का सती होगे क्योंकि इनके इतना उस पर थाथ था या कहो या इतना उनको आगात पहुँचागी वो भी जल गे अब ये सब घटना घटी तो भगवान परुश्राम बहुत आग बगुले होगे और फिर इन्होंने बोले इसको हम जर्ज से समाप्त कर देंगे इस बंस को ही समाप्त कर देंगे और उसके बाद उनके सारे बंस को एकीस वार समूल नश्ट कर देते थे ऐसे महान जो युद्धा थे इनके जो सबसे खरग बोलते हैं वह बहुत परचलित है प्रशु भी बोलते हैं उसे को इसलिए इनका नाम वैसे बच्पन का राम था जिसके प्रशु होने के साथ सारी प्रशु राम हो गया तो आज उनका जन्म दिन है और यह ब्रमन कुल में जन्मे थे और काफी बड़ी बिद्वान थे ठीक है तो आप सभी को धेरो सारी बधाई भगवान प्रश्राम जन्तिक नमस्ते